नमस्कार दोस्तों मेरना हमें आकिल बार असकर आप देख रहें Advantage and Technology Channel तो चेलिए दोस्तों शूरू करते हैं दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Pump के Capacity के बारे में बहुत सारे लोगों के ये सावाल आयें कि सर ये स्टेज क्या होता है और हम ये कैसे पैचनेगी ये Pump इतने गहराय तक चलेगा आज हम इस उडियों में पुरा इसी की बारे में बात करने वाले ये उडियों खतम होने तक आप पुरा समझ जाएंगे कि कौन सा Pump कितने गहराय तक चलता है दोस्तों Pump के Capacity जो होती है वो Depend करती है हमारे Pump के स्टेज से दोस्तों जितना हमारा ज्यादा स्टेज होगा उतना Pump गहराय तक ज्यादा गहराय तक चलेगा और जितना हमारा Pump का स्टेज कम यानि कि Amplier कम उतना पानी ज्यादा और उतना Pump ऊपर चलेगा आप pump को कितने भी HP की motor जोड़ दें, सिर्फ पानी में फरक पड़ सकता, यानि कि दोस्तों हमारे पास 8 का pump है, तो आप उसको 5 की भी motor जोड़ सकते हो, 5 HP की, या फिर आप उसको 3 HP की भी motor जोड़ सकते हो, फरक सिर्फ उसमें इतना आएगा, 5 HP motor जोड़ने के बाद, थोड़ सापानी कम आएगा, लेकिन दोस्तों ये तुरही motor की बात, लेकिन हमें motor pump गहरा तक छोनने के लिए, सबसे यहां पर महत्व दिया जाएगा pump को, चाहिए motor कितने भी HP की हो, pump उतना capacity का होना चाहिए, ये सबसे जरूरी है, दोस्तों आपने सुना होगा, 3-8 का motor, या फिर 5- चाट का motor, या फिर 7-12 का motor, या फिर 7-16 का motor, ये सारी चीज़े क्या है, ये जो सारी चीज़े हैं दोस्तों, इसमें ऐसा है कि 7-12, यानि कि दोस्तों, इसमें 7-7 HP की motor और 12 का pump, आज हम ये जानेंगे कि ये 7-12 का pump कितने गहराय तक चल सकता है, पूरा calculation करके, ज्यादा confusion में मत पड़े, पूरा विस्तार से मैं आपको समझाऊँगा, 100% आप समझ जाएंगे, ये मेरी guarantee है, बहुत सारी set होते हैं, जैसे कि 5-8 की motor, जैसे कि 7-12 का motor, यानि कि 5-8 बोले तो 5 की motor और 8 का pump, 7-12 यानि कि 7-7 HP की motor, 12 stage का pump, 7-7-16 यानि कि 7-7 HP की motor, 16 का pump, 8-16 यानि कि 8 HP की motor, और 16 स्टेज का pump, 16 स्टेज के अंदर होता क्या है, कि 16 स्टेज के अंदर 16 एंपलेर होते हैं, अगर हम 5 HP की motor लेते हैं, तो इसके अंदर 5 HP की motor और 8 स्टेज का pump, यानि कि दोस्तों 8 स्टेज का pump, यानि कि दोस्तों इसके अंदर 8 एंपलेर रहते हैं, और यही pump depend रहता है कि कि आप कितने गहराय तक छोनने वाले हों तो इसके में बताने से बेतर है कि पहले हम ड्राइंग पेपर पर समझेंगे और फिर प्रैक्टिकली समझेंगे और दोस्तों अब एक बात चाहे आपकी मोटर जितने भी हो चलीगी लेकिन पंप उतना कापेसिटी का होना चाहिए त कि ये मोटर इतने अंदर तक चलेगी पंप पर डेपेंड रहता है कि पंप कितने अंदर तक चलेगा और इस वीडियो में हम सिर्फ यही बात करेंगे कि फीफोर और फीशिक्स का पंप कौन सा पंप कितने गहराय तक चलता है बस इसे की बारे में बात करेंगे और कुछ भ बात करने वाले हैं कि कितने stage का pump कितने गहराई तक चल सकता है आप motor को देखे आप यह आंदाजा लगा सकते हो कि यह motor इतने इतने fit तक बोर वेल के अंदर चलेगी जी है दस्तो आज हम बात करेंगे सिर्प मोटर के stage के बारे में और यह जो खास वीडियो जो है यह वीडियो हम drawing की मदद से आपको समझाने वाले हैं और इस वीडियो के end में आपको इस motor के practical वीडियो मिल जाएंगे जैसे हम practically बताएंगे आपको उसके अंदर stage क्या होता है और stage क्या कौन सी motor कितने गहराया तक चल सकती है और मेरा यह वादा है आप से यह वीडियो देखने के बाद आप बड़ी आसानी से समझ पाएंगे कि कौन सी motor कितने गहराय तक चलीगी लेकिन उससे पहले हम सहारा ले रहे हैं drawing का ताकि हम इससे आपको बड़ी आसानी से समझा सकती है ठीक है तो देखें दोस्तों यहाँ पे आपको मैंने तीन समझेबल motor example के लिए दिये हैं आज हम पान डूबी की motor के बारे में बात नहीं करने वाले हैं आज हम बात करने वाले हैं वीशिक्स वीशिक्स और फिपोर यह जो बोर वैल के अंदर motor चलती हैं इसकी बारे में कि यह कौन सी motor कितने गहराय तक चलती है यह हम कैसे कह सकते हैं या फिर हम कैसे देख सकते हैं कि यह motor इतने un fast चल आपने के नहीं तो कि यह मोटान की चलेगे है पर आप इस व्यटियों के बाद आप खुत ही पैसलाई जाएँ गोड भला अपास ना कंपनी का हों दूसरा अब ऑस हिश लेकिन अलग अलग है यह क्यों है मैं बाद में बात करूँगा और यहां पर मैंने special motor दिया है जो कि फीपूर का है यानि कि इसी motor छोटा है और यह भी है कुछना company का अगर आप यह बात कर रहे हैं कि फीपूर और विशिक्स यह क्या है तो फीपूर क्या है दोस्तों मैं आपको थोड़ा सा बता द कि फीपूर और विशिक्स यह है कि फीपूर समच्वल मोटर तो शायद आपको पता होगी जो बड़ी मोटर आती है जो कि छेंज की बोर के अंदर हम डालते हैं बस उसी को उपर निचे से दावा दावा के दावा दावा के फीपूर मोटर बनाई है इसके अंदर कुछ भी डिपरेंस नहीं है फीशिक्स समच्वल मोटर के अंदर और फीपूर समच्वल मोटर के अंदर वाइडिंग सेम आता है सिर्पक जेच छोटा बड़ा आउटर नक कम ज़्यादा होते हैं जैसे कि फीशिक्स मोटर बड़ी है और फीपूर मोटर छोटी है फीठी उसी छोट कुछ डिपरेंस नहीं, रोटर के अंदर कुछ डिपरेंस नहीं, स्टेटर के अंदर कुछ डिपरेंस नहीं, वाइडिंग के अंदर भी कुछ डिपरेंस नहीं, तब तक के लिए आप ये समझ जाएए, ये आप भूल भी जाएए कि विशिक्स और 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 विशिक इनके पार्ट जो होते हैं छोटे बड़े हैं इनके पार्ट बस डिक्टो कॉपी हैं इसके अंदर कुछ भी डिप्रेंस नहीं रोटर इसका बड़ा फीशिक्स का बड़ा फीपुर का छोटा यानि कि सिर्फ फरक सिर्फ इतना है कि छोटा बड़ा इसकी बेरिंग बड़ी फ फरक है और कुछ नहीं कितने stage का pumpa कितने फिड़ तक चलेगा देके दोस्तो हमारे पास kal Kunshinog मची के पंप यह किको कमपणने का Open यह दो हमने लिये रहेगा है तुछ से पहले हम यह ऐसे मोत करेंगे कि तो समझ लेना कि उसके अंदर ऐसे 10 एंप ले रहें आप अगर 10 आप अगर 12 स्टेज का पंप लेने जाते हो तो समझ लेना कि उसके अंदर 12 एंप ले रहें आप अगर 20 स्टेज का पंप लेना चाहते हो तो उसके सांदर समझ ना कि 20 एंप ले रहें तो इसको कहते हैं हम स्ट तो मैं पहले शाफ्ट को बाना देता हूं यहां दोस्तों आपके पास मैंने एक शाफ्ट दिया है यह जो शाफ्ट है यह मोटर की उपर रख दिया है पहले मैं इन दोनों के काम बताता हूं मोटर का सिर्फ यह काम होता है कि इस पंप को गुमाना और पंप का काम होता है पान हम मोटर के शाफट के उपर हम si sorry मोटर के रख देते हैं और उसके बाद इस टोटल हम प्याइब कर देते ई तो दोस्तों देखिए हमारी पास यहां दो स्टेज हैं, दो स्टेज के अंदर होता क्या है, पहला हम यह एंपलेर हैं, एक एंपलेर और इस स्टेज के अंदर एक एंपलेर, तो आप देख सकते हों यहां पर दो एंपलेर हैं और मेरे पास दो स्टेज हैं, आप देख सकते हो तो यह स्टेज, तो यह पहला हमने एंप्लियर बिठा दिया, फिर इसके उपर का, तो पहले हम यह एंप्लियर बिठा दिया, यहाँ पे शाफ्ट की उपर, फिर इसके उपर का यह बाउल्स होता है, यह बिठा दिया, ठीक है, कुछ इस तरह, तो दिखिए हमने पहला एक एं अगर हमें motor की capacity बढानी है तो हमें एमपेलेर बढानी होगे पहले आप एक बात importer में चीज बढ़ा देता हूं जितना एमपेलेर motor के अंदर कम होगा उतना motor जाधा पानी देगा जितना स्टेज जाधा होगा उतना motor पानी कम देगा अगर आप इस भ्रह्म में हैं कि जाधा stage का pump जाधा पानी देगा तो ऐसा नहीत है जाधा stage का pump पानी कम देगा और कम stage का pump पानी जाधा देगा confused ना हो जो इतना भी कम stage है वो पाने ज़्यादा देगा as compared to ज़्यादा stage वाले pumpers से ठीके तो पहले देखिए यहाँ पर हमने एक employee set कर दिया और फिर ओपर से एक ऐसा balls लागा दिया ठीके तो दोस्तों देखिए यहाँ पर क्या होता कि है मैंने दो motor आपको अलग-अलग इसल देखा लेंगे दोस्तों हम यह different करता है employer के ऊपर कि एक employer की कितने capacity है और इसको मिला कि हम कितना यह pump इतने फिट तक गहरा तक चलेगा यह हम बता सकते हैं तो दिखिए का ज़्यादा कुन्फिज होने की बात नहीं है तो हमारा यह जो employer है एक कुछना के अंदर एक कुछना पंप का employer है तो यह जो employer की capacity है एक employer की 30 feet यह समझ में आएगा यानि कि हमारा यह जो employer है एक employer 30 feet तक पानी ऊपर ढेकल सकता है अगर शिर्प आप ऐसी समझबल मोटर को चाहिए मोटर जितने भी HP की हो मोटर HP से कोई लेना देना नहीं हाला कि मोटर का HP अगर आप बढ़ाएं वो depend करता है pump के अंदर कितने employer है यानि कि pump कितने stage का है चाहिए मोटर जितना भी HP का हो उससी कोई लेना देना है नहीं ठीक है तो दिखिए यहाँ पर हमारा employer है तो यह employer का capacity है 30 feet तक यानि कि आप बोर वेल के अंदर अगर सिर्प मोटर को एक employer बेटा के छोड़ देंगे त एक employer बिठाने के बाद फिर से इसके ऊपर से एक balls यानि कि IP इसके ऊपर set कर देते अभी यह 2 employer हो गए तो इस employer की 30 feet capacity है और इस employer की 30 feet capacity है तो यह employer 30 feet तक पानी ऊपर ढेकल देगा यानि कि दोनों को मिला को कितना हुआ 60 feet तक यानि कि 2 employer अगर लगाएंगे तो 60 feet तक पानी ढे कर सकता है तो अब मैं इसके अंदर 1-2 employer हो गए अब मैं इसके अंदर 3 employer लगाता हूं 3 employer लगाने के बाद यह फिर से 30 feet तक पानी डेकल देगा यह employer लगाने के बाद यह फिर से 30 feet तक पानी ऊपर डेकल देगा इसी तरह मैं फटा-फट से सारे employer लगा लेता हूं तो अभी द दोस्तों हम bump the stage होता है वह depends होता है कि कितने गहरा तक चलेगा वह depends होता है कि के अंदर emplier की कितने एंप्लेयर हैं इसके आंदर 1 एंप्लेयर की capacity है 30 तक तो ऐसे सारे मिला कि अगर आप इनका गुना करेंगे यानि कि ये सब की बेरिज भी करेंगे अगर ये प्लस प्लस करेंगे सभी को तो यह कितने फिट तक आएगा यहां पर हम पहले देखेंगे कितने एंपलियर हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नव दस दोस्तों इसके अंदर टोटल दस एंपलियर हैं अगर तीस तीस फिट तक अगर आप बेरिज लागाएंगे दस य यह कैपैसिट देखने के लिए आपको तीस गोना दस याने कि दोस्तों यह पंप जो है तीन सो फिट तक चलेगा यह कुरुष्णा कमपनी का विशिक से समर्शिबल मोटर तीन सो फिट तक चलेगा एक एंपलियर की कैपैसिट यह अगर तीस फिट तक यह 300 फिट तक यह अगरे एकदम टॉप लेवल में यहां पर बुशिंग होती टाकि शाफ्ट को तेड़ा अगरा ना होने दे अब बात करते हैं इस मोटर का इस मोटर में और इस मोटर में ऐसा क्या खास दिपरंस है जो हमने अलग-अलग लिया है दिखिए यह मोटर है 6P का और यह मोटर के ऊपर अर अलग-अलग इस हर एंपलियर की अलग-अलग कैपैसिटी होती है कि कौन से एपलियर कितना कैपैसिट तक पानी ऊपर डेकल सकता है तो यह जो ऑश ए इस पहले का ना हाई आहह देख सकते हो यह जो है बड़ा है और यह छोटा है यानि कि रूंदी कह रहा हूं है रूंदी यानि कि यह जो है यह जो है इसा देखेंगे इससे छोटा है यह यह जो है एंपिलेर इससे बड़ा है और यह एंपिलेर इससे छोटा है तो दिखिए दोस्तों यह जो एंपिलेर है एक एंपिलर की capacity है 50 feet तक तो दोस्तों इसका एक जो एंपिलर है वो आपको 50 feet तक पानी डेकल सकता है उपर तो दोस्तों इन सब का अगर आप देखेंगे 50 feet तक ऐसे कितना होगा तो मैं फटाक से लिख सभी लिख लेता हूं तो दोस्तों आमने यहाँ पे 50-50 feet का सभी एक एंपिलर का capacity है 50 feet और इस pump के अंदर था एक एंपिलर का 30 feet जैसे कि हमारे पास हंडी पंप आता है उसके अंदर गभी 100 feet 30 feet तक तक रहता होगा लेकिन यह जो एंप्लेर हैती ही यह 50-50 फिट की हेड में आते हैं और यह हमें कैसे पता चलता है यह हमको पता नहीं चलता यह कंपनी बताती है कि हमार एक एंप्लेर 50 फिट तक पाने ड़के लेगा यह कंपनी बताती है हमें को हमको पता नहीं होता एसे मोटर के अंदर एक की मोटर के उपर अब दूसरा अब एक पंप है डश्टर बोलके उसके अंदर एक आता है और भी बहुत सारे मोटर में आता है लेकिन मेरे को ज़्यादा पता नहीं ठीक है यह जो पाचास फीट है दिखें यह जो पंप है दस स्टेज का है एक दो तीन चार पांच छे साथ आ तो है पाचास फिक दढ़ेखाना आता है यह सबी लोगों की बीरीज लगाएंगे तभी यह पासो फिट आ जाएगा यानि के कैसे यह सव हुआ, यह 200 हुआ, यह 350 हुआ यह देखेंगे आप तो यह देखेंगे आप यह दोनों भी जो pump हैं वह 10-10-drifts की हैं लेकिन दोनों के भी जो capacity हो अलग अलग है समझ में आया आपके अगर हम बात करेंगे कि इन दोनों में से pump कौन सा पानी ज्यादा देगा तो ये पानी कम देगा क्योंकि ये पास सफिर तक चलने वाला है और ये जो पानी है इस से ज्यादा देगा क्योंकि ये तीन सफिर तक चलने वाला है हमारे स्टेज की संक्या जितने कम उतना पानी ज्यादा देगा जितने कम गहरे तक चलेगा उतना प लेकिन यह पंपा 300 तक चलने के लिए इसकी जो साइज है एंपलियर की और भी कम हो जाएगी क्योंकि इसका जो हेड़े होता है एक एंपलियर का वह बहुत ही ज्यादा होता है ठीक है तो अब बात करते हैं हमारा तिसरी पंपा की बारे में जो कि वीपूर का है और यह से कर दिया इस मोटर को यह कहते हैं उसको फिपूर समर्शिबल मोटर इसको लागवाने के लिए बहुत ही खर्चा कम आ जाता है अब भी बात करते हैं सिर्फ इसकी तो इसका जो स्टेज होता है अब यह भी कितने स्टेज का पंप है पहले देख लेते हैं एक दो तीन चार प लेट इसकी थिचाश समर्शिबल मोंटर का है ज़्यादातर हमारी लैफ में यही तीन मोंटर ही यूज होते हैं इसकी आलवाशा मोंटर यूज नहिंँ होता ही यह पास यстрой हमारे नॉर्मल या την टीन आपको नहीं आ देख जो समर्शिबल मोटर इसका कितना का संबर्षेट रहता है देखिए यह जो इंप्लेयर होता है फीपुर सब्सिप्ल मोटर का एंप्लेस्टिक में बहें आता है अई श्चील के अंदर भी आता है हाला कि इसके अंदर आपको लिका है Seven लेकिन इससे हमें कुई लेना देना नहीं दो कि इसकी ओपरदेंड नहीं होता तो उसे कम देगा यह डिपेंड करता है कि आप उसके नीचे कितना स्पी का मोटर लागा रहे हैं आप अगर 6 स्पी का लागायते हैं तो वहाँ पर चलेगा 10 का भी चल सकता है और 7 का चल सकता है तो दीखें दोस्तों अभी हमारी पास आपको स्टेज कौनसा पंप कितने पंप नहीं के तक चलेगा चाहिए आप ए 10 स्टेज की पंप को 5 सिपेक मोटर लागा सकते हैं 6 पी का उब लागा सकते हैं 7 सिपेक का लागा सकते हैं और 3 सिपेक लागा सकते हैं तीनों भी पंपर चलेगा और तीनों भी पंपर स्टेज की इसाब से 12 का पैसिटेक तक चलेगा तो आभी बात करते हैं मेंन मुद्य के उपर ये जो हीपूर समशबल मोटर का एक एंपिलर जो होता है इसकी कैपैसिटी होती है 18 फीट यानि कि ये जो एंपिलर है एक 18 फीट से लेंगे हम जब भी कैलकुलेशन करेंगे दो केलकुलेशन करेंगे 15 की साफ्जिटी थीक है तो कंपणी बताती है एक Amplier हमारा 18 फिट पानी उपे ढ़किलया लिकिन मैं 15 की इसाफ सी चलाऊंगा ठेके अब्र CC घैकर अगर यह 2 Amplier की बात करेंगे तो यह 30 फिट पानी उपे ढ़किल एगा अगर हम 3 एंपिलेट की बात करेंगे तो 45 फिट तक पाणी ऊपर ढखे लएगा अगर आप इन सब की अगर बेरिज लगाएंगे सभी एंपिलेट की तो कितने हो जाएगी यहाँ पे 10 एंपिलेट हैं 10 एंपिलेट की अगर 15-15 से हम अगर बेरिज लगाएंगे या फिर गुणा करेंगे तो एक हमारे स्टेज के अंदर कितने एंप्लियर हैं 10 ठीक है या फिर कह सकते हो कि एक एंप्लियर की कैपैसिटी कितने है 15 फीट की ऐसे कितने स्टेज हैं 10 तो यह टोटल 1500 फीट तक चलेगा तो शायद यहां तक आपको समझ में आ गया होगा कि कौन सा पंप कितने फीट तक चलता है यहां पर 20 समझेबल पंप यह मोटर दोनों की भी सेम है लेकिन एंप्लियर की कैपैसिटी अलग अलग है तो यह 10 टेज का पंप तेन सो फीट तक चलेगा यह 50 यह 10 स्टेज का पंप 500 तक चलेगा क्योंकि यह चोटा है तो यह 500 तक चलेगा यह तो दोस्तों आपको समझ में आ गया है इसे मैं यहां पी लिखत देया था कि यहां 30,50 और पंद्रा क्योंकि हमारे नॉर्मल लाइफ के अंदर यही हेड के जो पंप होते हैं हमारे पास होते हैं यह 30 फिट का 26 में आता है यह 15 फिट का पर एमपिलेर का जो है यह विपोर समर्शिबल मोटर के अंदर आता है अब जो बात करने वाले हम कि कौन सा पंप कितने कैपैसिट चलता है वो कैसे हम करेंगे कालकुलेशन की मदद से दोस्तों हमारे पास है वीक्षब समर्शिबल मोटर है वीक्षब सगा और उभिपोर तो देखें यह जो है तो पाच आठ छे दस इस तरह सुना हो तो पाच इसपी की मोटर आठ स्टेज का पंप ऐसा होता है यह जो विशिक्स समर्शिबल मोटर है तो इसका एक एंप्लियर का कपैसिटी है 30 फीट तो इसकी इसाफ से यह पंप कितने चलेगा पाच आठ का पंप कितने फीट तक है तो पाच आठ का ययाँ कि हमें मोटर से कोई लिए से ना नहीं है ठीक है तो यह कम लिए chain हमारा 30 फीट का चलता और आट का प् nap है तो निकल जा हैगी पाच आठ का अगर 58 मोटर आट तो 240 फीट तक चलेगा अब बात करते हैं इसकी जोस्तों यहां पे गल्ती हुआ है हमारा यहां पे 630 नहीं होना चाहिए क्योंकि यहां 610 होना चाहिए ठीक है 610 610 की इसाब से 610 का अगर पंप है तो यह 30 feet के head से तो यह 300 feet तक चेलेगा अब यह 12 stage का pump है तो 12 गुना 30 यह 360 feet तक चेलेगा अब बात करते हैं 26 समर्शेवल मोटर लेकिन यह 50 feet के head में है यानि कि एक employer 50 feet तक पाने ओपर ढेकल सकता है कमपनी वगरा कमपनी थोड़ा सा चेंज है और मोटर सेमी होई है और यहां पर देखिए यह 58 का pump तो यह कितने feet तक चलेगा और यहां पर हमारा 30 हो चुका है तो इतना pump बड़ा नहीं आता तो यहां पर 10 स्टेज का pump यह समझ लीजिए अब यह हमारा दिखिए इस पी से हमारा कोई लेना देना नहीं तो इसकी उपर कोई देखेंगे नहीं हमें हमें स्टिव स्रीप मतलब है एक एंपलेर का कितना कापेसिटी है और स्टेज का तो यह गुना अगर आप करेंगे तो यह निकल जाएगा 50 गुना तो यह जो है आठ स्टेज का पंप यह 400 फिर तक चलेगा और यह जो है दस स्टेज का पंप है तो पास स्टेज का पंप तो यह 600 फिर तक चलेगा अभी है विपूर समर्शिबल मोटर तो हमारे पास 3 15 का पंप है तो हमें इन मोटर से कोई लेना देना है नहीं तो यहां पर एक एंप्रियर भी पूर समर्शिबल मोटर 15 फिर तक पानी डेकल सकता है उपर तो इनकी कैपसिटी कितना होगी यहां पर 3 15 यानिकी 3 HP की मोटर 15 स्टेज का पंप पांच 20 यानिकी 5 HP की मोटर 20 स्टेज का पंप ठीक है तो देखिए हम इसका जो गुना है इससे करना है यहां पर देखिए 225 फिर तक चलेगा तो यह कितने तक चलेगा 15 गुना 20 तो यह कितना चलेगा 300 फिर तक चलेगा अब इसका क्यलकुलिशन करना पड़ेगा अभी इसका और इसका देखते है 25 स्टेज का पंप है 25 फिट यह चलेगा 300 के असपास चलेगा और यह 30 फिट है तो यह यह जो है 6 पंप है यानिकी 6 HP की मोटर 30 का पंप यह चार्सों पांच फिट तक चलेगा तो दोस्तों यह अलग-अलग capacity निकल दिये, शायद आपको समझ में आ गया होगा, अगर नहीं समझ में आया तो कमेट में बता देना हम इसके लिए अच्छा सा वीडियो बनाएंगे अब आपको इसका practical दिखने के लिए शूडियो के end में मिल जाएगा, कुछ दिन की बाद update हो जाएगा, ओ भी वीडियो practically की कौन सा motor कितने fit तक चलता है तो हमें हर motor की capacity जाननी के लिए पहले हमें employer के बारे में और stage के बारे में पता होना चाहिए stage यानि कि उसके अंदर कितने employer हैं हमें यह बताता है, ठीक है तो दोस्तो हमें हर employer के अलग-अलग capacity के नुसार, अलग-अलग company, हमारे अलग-अलग stage के आनुसार, वो अलग-अलग feet तक गहराय तक motor चल सकती है तो इसके लिए हमें main जानकारी ज़रूरी होनी चाहिए तो इसके लिए हमें employer के बारे में जानकारी होना ज़रूरी है यह जो हमारा एक employer हो 15 feet तक पानी उपे-अठेक्ण सकता है यह जो हमारा एक employer है वीशिक से अलग-अलग अलग है, इसलिए तीनों bumper अलग-अलग गहराय तक चलेंगे लेकिन ज़्यादा तर हमारे नॉर्मल लाइप में यही तीन एंप्लियर समर्शिबल मोटर के अंदर होते हैं इससे ज़्यादा अगर होंगे तो मुझे प्लीज कमेंड बॉक्स में बताना कि आपके यहाँ पे कौनसा एंप्लियर कितने गहरा तक चलता है तो कुछ दिन के बाद आपको इसका सेकंड पार्ट अप्डेट होगा जो कि हम प्रैक्टिकली जानेंगे कि कौनसी मोटर कितने फिट तक चलती है और दोस्तो हमने इस वीड़े में कहा था कि मोटर मैटर नहीं करती है कि मोटर कितने फिट तक चलीगी लेकिन दोस्तो अगर तीन सो फिट पे चलने वाला पंप है अगर आप उसको ज्यादा इस पी का मोटर जुड़ देते हैं तो वो साड़े तीन सो या पिर चार सो फिट तक भी चल सकता है लेकिन आपको ज्यादा कन्फिजन होगा इसलिए हमने ज्यादा विस्तर से उसके बारे में बात नहीं की तो तब तक के लिए हमें दे इजाज़त दोस्तो आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना अगर आपके मन में कोई सावाल या पिर सुजा हो तो प्लीज कमेंट बाक्स में लेके बताना तो दस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इस हमारे वीडियो को कर देना एक लाइक अगर आपको हमारी चैनल के सभी वीडियों पसंद आती हैं तो हमारी चैनल को कर देना सस्क्राइब तो मिलती हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक के रहाएं गुड़ बाद